प्रोफिर साहब आप 1987 से साहाब से सीधे जुड़े हुए है 31 साल आपके जीवन के हो गए आप 17 साल की उमर में पहली बार मानेवर साहाब से आप मिले और उनके साथ रहे आप BSP के मेंबर बने साल की उमर में तब से लेके आज तक आप आंदरोन को बहुत तेजी सा आगे बढ़ा रहे हैं लगबग धायजार प्रोफिसर्स और डॉक्टर्स आपके संपक्त में आज भी हैं जो बहुजनवादी हैं बहुजनकारी हैं अमिटकरवादी हैं और हजार होगी संख्या में यूबग जो सालेंट तरीके से आप से जुड़े हुए हैं और आपने सहाब की जो नीची सेवा है क्योंकि उनके अंतिम छड़ों में भी आप उनके करीब रहे और उनकी जो चोटी मोटी जड़ोते हैं पूरी करते थे साब आपको बड़ा प्यार भी कर जो अब खास और से पिछले दस पता साल में युवा हुए हैं तो हम चाहेंगे कि आप उनकी टेक्निक्स और उनकी जितनी भी मारक शमताय थी साब की जो आपने सीखी उनसे वह सब यहां बिरिफ में कम से कम सब्दों में और कम से कम टाइम देते हुए बताएं देखे मानेवर कांसी राम साहब की जो सबसे बड़ी खूबी जो सबसे बड़ी खासियत उनकी रही कि उन्होंने उस समाज को जिस समाज के पास पहनने के लिए नहीं था जिस समाज के पास खाने के लिए नहीं था जिस समाज के पास रहने के लिए अच्छा मकान नहीं था उस समाज को ना सिर्फ इखटा किया बलकि उस समाज को वास्तव में हुक्मरान समाज बना के दिखा दिया आपने सुरुवाती दोर की बात की तब शायद मैं ग्रेजुशन में मैंने अड्मिशन लिया ही लिया था यह 96 की बात है, 97 की आसपास की बात है उस समय पर सहब का एक नारा जो मुझे बहुत ही दिल को छूने वाला था और जिसको आज भी बोलके रोंके खड़े हो जाते हैं वो नारा था कि अगर 85-86 में अबसे 32-33 साल पहले उस तरह का नारा हमें सुनने को मिला उस तरह का स्टेटमेंट सुनने को मिला तो उसके बाद से जब पहला आवसर मुझे मिला तो मैं इस आंदोलन के साथ जुला 87 में पहली बार जो BSP की एक यूनिट हमारे यहां पे बनी उसका ब्लॉक सेकेटरी था इनफेक्ट और उसके बाद से फिर सैंकलो बार आवसर मिले इस आंदोलन में साहब से बात करने का साहब से मिलने का और बहुत सारे चीजों को समझने का देखने का और अपनी तरब से जो भी कारे कर सकते थे आपने एक बात कही कि आप बाकी लोग जो है इस चीज को नहीं बता पा रहे हैं या नहीं हो रहे हैं यह कहना गलत है दरसल साहब का जो तरीका था वो साहब का तरीका एकदम अलग तरीका था उसमें साहब व्यक्ति से जिस भी व्यक्ति के साथ आज भी मानेवर साहब के बारे में नकारात्मक बोलने वाले भले ही उनके कितने बड़े राजनेतिक पृतिदंदी हों, कोई व्यक्ति आज भी देश के अंदर नहीं है, ढूने में आपको असानी से नहीं मिलेगा, लेकिन जो बड़ा सवाल है कि वो क्या चीजे थी जिनकी वज़े से सहब ने इतना बड़ा आंदोलन ख़़ा कर दिया पूरे देश के अंदर और आज मैं बहुत जिम्मेदारी के साथ ये कह सकता हूँ, को देश के अंदर लाखो इस तरह के कारे करता हैं, जो silently इस आंदोलन को सामाजिक परिवरतन और आर्थिक मुक्ति का जो अंदोलन के बारे में, अब वो सारे लोग राश्क्रिय फलक पर चाह रहे हैं, आज बहुजन अंदोलन पूरे देश में है, देश का कोई ऐसा राज्य नहीं है, देश का कोई ऐसा जिला नहीं है, देश का कोई ऐसा गाव नहीं है, और मैं यह कह सकता हूँ, कोई ऐसी गली और महानाईक आएं थी जिन्होंने पूरा जीवन अपना इस आंदोलन को लगाया वो लोग जो हैं पूरी तरीके से अब समाज में अपना इस्थान समानी और इस्थान जो है प्राप्त कर रहे हैं ये सहाब का सबसे बड़ा योगदान था किस प्रकार से जो हमारे दबे लोगों को राज के फलक पर स्थापित कर पाएं हैं लेकिन आने वाले समय में ये चीज आगे बढ़ेगी दूसरी बात जो बहुत महत्वपूर्ण है वो ये कि देखे सहाब की पूरी रणनीती थी उन्होंने सबसे पहले ये देखने का प्रयास किया कि हमारे समाज के पास किस तरह के संसाधन है उन संसाधनों में के सीमित संसाधनों के सहरी आंदोलन को आगे बढ़ाना है तो यहाँ पर अगर ले देके किसी तरह का संसाधन था तो हमारे जो educated employees हैं उनके पास था इसलिए उन्होंने वाम से backward and minorities employees federation communities federation एक ग्रूप बनाया उसके सहरे उस समाज मे उस पढ़े लिके तबके के अंदर payback to society का सिध्धान्त लागू किया उनके अंदर वो जजबा पैदा किया वो चेतना पैदा की उसी की वज़े से बहुत सारे लोग इस आंदूलन का हिस्सा बने और जो यह 78 में जो वाम से finally बना उससे पहले 64 से लेके 78 तक 14 साल तक सहाब उन्हें ग्रास रूट क्लेवल पे तैयारी की लोगों से मिले बाचीत की उन्हें समझाया उन्हें बताया और फिर लगभग 14 साल बाद जो है इन्होंने वाम सेफ का निर्मान किया यह समझ सकते हैं कि कितना महीन काम उन्होंने किया होगा जो आजकल के साथी तुरंत फुर जिसका हर व्यक्ति जो है किसी प्रॉफेसर से कम नहीं है आप किसी भी बहुजन समाज की विचारधारा के पारंगत व्यक्ति से बात करेंगे तो वो वाम सेफ के विस्विदाले से पढ़ा हुआ महा का निकला हुआ है इसके बाद क्या चीजे जैसे उन्होंने फिर बाद म रखा के नॉन एजिकेशनल, नॉन रिलिजियस, नॉन रियक्शनरी उग्रॉप होगा अभी तक जो सबसे बड़ी कमी हमारे बीच में नजर आ रही थी वो ये थी कि वो दुस्मन कोई काम करता था कोई प्रतिक्रिया करता था और हम उसका विरोध करते थे हम उसके प्रतिक प्रतिक्रिया नहीं करनी है, हमें अपना एजेंडा खुद सैट करना, अपना पर्मनेंट एजेंडा सैट करना और धीरे धीरे इस सिद्धान को आगे बढ़ाया, इसलिए आप देखते हैं कि BSP या बहुजन मुवमेंट चे जोड़े हुए लोग जो हैं वो सामानने ते प पाइटी के बनने के बाद जो है, नाइटी सिक्स में राष्टी एस तरगी पाइटी बन गई और आज भी BSP पूरे देश के अंदर तीसे नंबर की पाइटी बनी हुई है, इसमें दो तीन चीज़े मैं कहना चाहूँगा, कि एक तो जो हमारे आंदुलन की बुनियाद है, कि इस देश के अंदर जाती विवस्ता है, अगर जाती विवस्ता है, तो फिर हम आपस में एक दूसरे का विरोध करते हैं, आप उसमें एक दूसरे से प्रतिवोर्ता और संखर्ष करते हैं, समाज पूरा बिखरा हुआ है, तो मानेवर सहाब ने इस चीज़ को समझा और कह के मुझे जाती विवस्था को तोड़ के समाज जोड़ना है और जाती तोड़ो समाज जोड़ो आंदोलन बनाया चलाया in fact मेरी सहाब से पहली मुलाकात इस आंदोलन के तहती हुई और ये सायद 89 ए 88 के आसपास थी जो मेरट में पहली मुलाकास सहाब से हुई थी मेरी उस समय पर ये आंदूलन चल रहा था जिसमें उन्होंने देश के अंदर 7000 टुकलों में बाटे हुए समाज जिसको बाबा सहाब ने broken people कहा था उनको इखटा करने का प्रयास किया और अपने समय में ही वो हजारों जातियों को जोड़ पाए उसी का प्रणाम है कि आज देश का कोई ऐसा राज्य नहीं है जहां पर चाए वो backward classes के लोग हों या subtle class के लोग हों या subtle types के लोग हों अच्छी position में नहीं आ रहे हैं बहुजन समाज खुद सासक वर्ग ना बने बाबा साहब ने जो 1932 में कहा जो आगे चलके 1944 में उन्होंने कहा कि बहुजन समाज को और खास दोर पर जो अंटेचिबल कॉम्टेटी है उसको इस देश का सासक बनना होगा ये विचार जो है मानवर साहब ने इस देश के दबे कुछले लोगों के दिमाग में सीमिंटेट कर दिया उसके अंदर एक पर्मानेट प्लांकेशन ये हुआ और जादतर लोग जो है बाबा साहब के उस विचार को के राजनिती जो है अगर राजनितिक सत्ता आपके पास है तो आप अपना सामज एक अंदोलन को बहुत आगे बढ़ा सकते है अपनी सभी समस्या का समाधान कर सकते है मानवर साहब ने उसको अमली जामा पहनाने का प्रयास किया तीसरी महतपूर बात में कहूंगा कि ये सारा कुछ जो मानवर साहब कर रहे थे वो सिर्फ राजनितिक सत्ता प्राप्त करने के लिए या जातिव को तोड़ने के लिए नहीं कर रहे थे बलकि उन्होंने अपना जो बाबा साहब का बड़ा सपना था इस देश को प्रबुद भारत बनाने का सपना था कि जिस प्रकार से अंध विश्वास, अन्याय, अत्याचार और गैर बराबरी की विवस्ता यहाँ पे है तो जो प्रबुद भारत का जो कंसर्प्ट बाबा साहब ने दिया उसमें ये बात आई के हमें बहुजन समाज को इखटा करके बहुजन समाज को प्रबुद बनाके प्रबुद देश का नागरिक बनाना होगा इसलिए समाज के उपर जो अंद्विश्वास का अन्याय अत्याचार का जो जाला पड़ा हुआ था जो जुन्जीरे थी उनको सहाब ने काट के भारत में वास्तव में बौद्धिक होने की जो परंपरा है उसको बहुत जादा मजबूती प्रदान की सिर्फ क्योंकि जो आम तोर पर बुद्धिजम के बारे में समझा जाता है कि बुद्ध का जो सिधान्त है या बुद्ध की विचारधारा है वो सिर्फ धार्मिक विचारधारा ऐसा नहीं है बल्कि बाबा सहाब ने अपनी जो किताब है रिवोलूशन एंड काउंटर प्रियास किया कि बुद्ध जो है वो महन क्रांतिक आ रही थे पहले सामाजिक क्रांतिक आ रही थे मानेवर कांसी राम सहाब ने भी बुद्धिजम की उसी धारा को आगे बढ़ाया कि बुद्धिजम जो है वो सामाजिक एवं राजनितिक परिवर्तन का आंदोलन है राज अमिनवाद से बाहर निकल चुके हैं और अपने आपको प्रबुद्ध भारत का नावरिक बनाने का प्रयास कर रहे हैं, रिशनल्टी को आर्गुमेंटेटिव इंडियन्स के रूप में आगे बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं, ये सहाब की बहुत इंपॉर्टन वो थी, और उसको आपकी मानदारी पे विश्वास हो जाता है, तो फिर कभी भी आपको वो छोड़ेगा नहीं, मानिवर सहाब ने इस चीज को समझा और खुद अपने पूरे जीवन को इस समाज के लिए लगाया, आप जानते हैं कि उन्होंने आजीवन अपने शादी ना करना, कोई स इसी तरह का जो है, शादी विवहा में ना जाना, इन सारी चीजों के आधार पे उन्होंने 40 साल इस देश में इस आंदोलन को चलाया, और उसका प्रणाम ये हुआ कि जो 4000 साल से हमारी विवस्ता थी, जाती वादी विवस्ता थी, वो चर्मनाने लगी, जो बीच में हमारे महापूर्स हुए, हमारी महनाई काएं हुई, उन्हों के आंदोलन को जमीन पे उतार दिया, उसको एकदम यथार्त में उतार दिया, और आज इस तरह की विवस्ता सामने नजार आ रही है, कम से कम हम इस शीज को देख सकते हैं, कि जो बाबा साहब ने कहा था कि सिर्फ रा यहाँ पर प्रभाव नहीं होना चाहिए, तो इस देश के लोकतंतर को, जो की खोकला लोकतंतर था, उस लोकतंतर को सामाजिक वैधता प्राप्माने वर साहब ने कराई, इसलिए उनके नारे देखिए, कि राज हमारा वोट हमारा राज तुमारा नहीं चलेगा, उनके रख्तित्व है, ऐसा लगता है कि भारतिये राजनीती में, वास्तव में, पिछले सत्तर साल में, अगर किसी एक व्यक्ति ने पूरी व्यवस्था को लोकतंतरिक दिसा देने का प्रयास किया है, तो वो मानेवर कांसी राम साहब है, इसलिए आज उनके बारे में पूरे दे झाल में, एक रम आज उनके, झाल में, तो वो रखना साहब है, झाल में, तो वो 20-06.